हेलो फ्रेंट्स, होफ़ली आप सभी लोग अच्छे होंगे, एक बड़ा ही इंपोर्डेंट टॉपिक, खास करके ठीक है, जो कमपेटिटिव एक्जाम्स है, जैम, नेट, गेट, वहाँ पे भी आप्शन में तो आई जाता है, ये थियूरम, कैले हमिल्टन थियूरम या इस थियूरम का स्टेट्मेंट और प्रूफ, प्रूफ मैं नहीं दे रहा हूं, जो कि प्रूफ थोड़ा सा बड़ा होता है, तो इसका प्रूफ जरूर देख लीजिएगा, किसी भी बुक्स में देखेंगे, या कोई आपके जो प्रूफेशर होंगे, वो अगर तो उनका प्रूफ आपके जरूर देख लीजिएगा, बड़ा इंपोर्डेंट है, यहां से एक प्रूइसन आप मान के चलिए, बनता ही बनता है, या तो आपको बोलेगा, इस्टेट एन प्रूफ कैली हीमिल्टन थियूरम, या फिर एक मैट्रिक्स देगा, बोलेगा कि वेरिफाई कैली हीमिल्टन थियूरम, ठीक है, इस्टेटमेंट में बता दे रहा हूँ, प्रूफ आपको होमवर्ग छोड़ता हूँ, लेकिन जो वेरिफाई वाला पार्ट है, अगर वो फूल मार्क्स में देगा, तो थी क्रॉस थी की मैट्रिक्स देगा, अगर सौट ए आता हूँ, इस्टेटमेंट, केली हीमिल्टन थियूरम, यह बोलता क्या है, एक्चुली, यह बोलता यह है न, जो इस्टेटमेंट है, इसको अगर मैं पहले एक्स्प्लेइन कर दूँ, पढ़ दूँगा, यह केली हीमिल्टन थियूरम बोलता क्या है, कि एक कोई मैट्रि करेक्टरिस्टिक एक्वेशन को या मैं यू बोलनों दूसरे टर्म में बोलते हैं कि अपने करेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल का यह रूट होता है इसका मतलब क्या हुआ समझिए अगर यह मैट्रिक्स है हमने डीटेल में करेक्टरिस्टिक equation या characteristic polynomial देखा था वो क्या था? determinant A minus lambda IN यह था न? and this is equal to 0 यह था characteristic equation और वही से मैंने आपको बोला था इतना जो portion है यह 0 हटा देजिए यह जो portion है यह एक polynomial होगा यह एक polynomial होता है ठीके न? कितने degree का जितना इसको order है तो polynomial of degree N तो यह जो होता है left hand side की मैं बात बोला हूँ यह polynomial होता है degree N का और इसी को हम क्या बोलते है characteristic polynomial और equal to 0 मतलब इस पूरे equation को consider करेंगे तो इसको क्या बोलते है characteristic equation तो Kelly Hamilton theorem क्या बोलता है कि कोई भी matrix है वो अपने जो characteristic polynomial है उसका 0 होता है या root होता है इसका मतलब क्या होता है कि characteristic polynomial यहाँ पे जब निकालेंगे तो किसके term में निकालेंगे lambda के term में lambda के term में एक equation बनेगा न N degree का मतलब polynomial इसको matrix equation में बदल देजे matrix equation क्या है जहाँ जहाँ lambda है न उसको उस matrix से replace कर देजे for example अगर 2 cross 2 order की matrix मैं लेता हूँ second order की और इसकी characteristic polynomial मेरी यह आती है lambda square minus 3 lambda plus 4 for example यह polynomial है और equal to 0 कर देंगे तो characteristic equation आ गया मैं मानके चलता हूँ कि यह characteristic polynomial है जिसको मैंने आपको बोला था कि represent कैसे करते है P lambda से तो माली जी यह P lambda polynomial है तो यह क्या बोलता है केली मिल्टे थिरम की इस polynomial जो है इसका यह root होता है root मतलब क्या हुआ यहाँ से आप क्या करिए matrix equation बोलिए अगर इसे equal to 0 कर देंगे तो equation हो गया तो यहाँ पे matrix equation बोल दीजिए या मैं यू बोलू कि इस polynomial में equation छोड़ दीजिए अभी characteristic equation पे मत जाईए पहले polynomial पे आईए तो मैं क्या बोलना हूँ कि यहाँ पे अगर मैं lambda को A से replace कर दो तो इधर क्या होगा matrix बनेगा मतलब matrix A का स्क्वाइर माइनस 3A और ध्यान दीजिए जब matrix equation बनाते थे आप तो जहां constant term होता है उसमें identity matrix से multiply कर देते हैं उतने order के identity matrix जो A का है तो A अगर मैं 2 क्रॉस 2 ले रहा हूँ तो यहाँ पे I2 कर देंगे A अगर 3 क्रॉस 3 ले रहा है तो इसको I3 कर देंगे तो अब यह क्या बोलता है कि यह इसका root होता है तो यह characteristic polynomial है तो इसी में lambda की जगए A रखेंगे तो यह क्या करेगा root मतलब क्या इसको 0 कर देगा 0 मतलब क्या हुआ यह 0 matrix आएगी 2 क्रॉस 2 order की मैं समझा पाया समझा गया statement आप एस replace कर देजिए और इसको evaluate करेंगे तो यह 0 matrix आएगी जैसे 0 matrix आए मतलब क्या हुआ इस polynomial का यह root हो गया अब दूसरे term में इसको कैसे define करते हैं कि अपने characteristic equation को satisfy करता है satisfy करना मतलब क्या हुआ characteristic equation क्या होगा equal to 0 कर देजिए अब मैं lambda की जगा a रख दूँगा तो a square minus 3a plus 4i अब यह 2 cross 2 का है तो 2 यह अगर a 3 cross 3 order का तो यहाँ पर i3 कर देंगे i2 i3 depend करता है a का order क्या है और this is equal to 0 तो यही बोला satisfy करना मतलब क्या होगा कि left hand side में अगर यह matrix से replace करूँ इस characteristic equation में तो right hand side अपने आप zero matrix आ जाएगा दोनों का meaning सेम है तो अब समझ में आया चलिए थोड़ा जागर doubt होगा मैं एक example लेके और clear कर देता हूँ but statement पहले पढ़ते हैं every square matrix is a root of its characteristic polynomial अभी ज़स्ट बताया root हो जाएगा या every square matrix satisfies its own characteristic equation दोनों का meaning सेम है अब रही बात statement यह हो गया proof जरूब proof देखके जाएगा आपके home exams के लिए proof आपका home work है इसमें देख लीजिएगा easy proof है अब इसको देख लेंगे तो तुरंट समझ में आ जाएगा चलिए अब मैं आता हूँ में चीज है जो दूसरा पार्ट में बोल ला था ना कि characteristic आसोरीक एक matrix देगा बोलेगा कि verify करो kelly hamilton theorem यह ज़्यादा तर questions पूछते अगर यह state and proof नहीं दिया तो आपको एक matrix देगा बोलेगा verify करेक्टरिस्ट क्या kelly hamilton theorem verify kelly hamilton theorem तो मैं एक example लेके इसको पूरा detail में बता देता हूँ और मैं example matrix का थोड़ा easy लूँगा ठीके ना ताकि आपको मैं easily पहुच पाहूँ फिर आप matrix अलग-अलग लेके verify कर लीजिएगा मैं आसान लूँगा मैं diagonal matrix लेता हूँ अपने characteristic equation को satisfy करता है या characteristic polynomial का root होता है या 0 होता है तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा characteristic polynomial निकाल लूँ ठीके तो अब मैं लिखता हूँ now characteristic polynomial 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 याद रखे मैं polynomial बोला हूँ equation नहीं बोला हूँ तो characteristic polynomial क्या होगा determinant a minus lambda कितना order का है 2 तो यहाँ पे i2 यह characteristic polynomial है ठीक है इसको लिख देजे characteristic polynomial p lambda this is equal to this और अगर characteristic equation लिखना होता तो equal to 0 कर देंगे आप polynomial लेके चलिए थोड़ा आसान होता है ठीक है अब चलिए now Kelly Hamilton theorem बोलता है कि characteristic polynomial का यह root होता यह 0 होता है मतलब इसमें अगर lambda की जगह a रखूँ तो यह satisfy करेगा तो सबसे पहले मैं p lambda निकाल लूँ यह होता क्या है determinant a minus lambda i2 करेंगे तो आपको पता है 1 minus lambda 0 0 2 minus lambda and this is equal to 0 determinant sorry 0 मैं क्यों बोला हूँ equation आदत पढ़ गए यह correct वो eigen value निकालने का ठीक है अब यह होगा क्या ऐसे multiply करेंगे तो 1 minus lambda और यहां से 2 minus lambda and this is equal to बस यह minus 0 करेंगे तो कोई दिक्रत नहीं है चलिए minus 0 भी कर दिया multiply करें पहले 1 को इन दोनों में करें 2 minus lambda यह आ जाएगा minus lambda को यहां करेंगे this यह आ गया ठीक है अब जड़ा देखिए यहां पर यह आ क्या रहा है so lambda square minus 3 lambda plus 2 यह है मेरा characteristic polynomial समझा पाया इस वो निएगा चलिए अब मैं आता हूँ verify करना है क्या Kelly Hamilton theorem तो बस मुझे यह दिखाना ना कि इसका यह root होगा मतलब इस polynomial में lambda की जगह a रख दूँ matrix रख दूँ तो यह 0 हो जाएगा तो अब मैं आता हूँ now p of a जहां जहां lambda है वहां पर a रख दीजिए तो क्या हो जाएगा a square minus 3 a plus 2 जब भी constant आये यहां पर उतने order की identity matrix रख देंगे जितने order का यह original matrix है इतना हो गया अब मैं क्या करूंगा इसको लिख दीजिए equation 1 मुझे दिखाना है कि इसका root होगा मतलब यह 0 matrix आएगी second order की तो पहले मैं क्या करूंगा a square calculate कर लूँ उठा के यही पर value रखनी है और यहां से 1002 ठीक है इस matrix को multiply करेंगे a square निकालना है matrix multiplication जानते row by column होता है तो यहां पर a11 आएगा मैं लिख देता हूँ a12 a21 a22 ऐसे तो यहां पर a11 मतलब first row first column 1 into 1 plus 0 into 0 मतलब आपका यहां जाएगा matrix मेरी ऐसे 1 यहां मैं पूरा लिख दू ना एक step चलिए यहां पर 1,2 first row second column तो 1 into 0 0 हो जाएगा plus 0 into 2 0 हो गया चलिए यहां पर आते हैं 2,1 second row first column 0 into 1 0 into 0 2,2 second row second column 0 plus 2 into 2,4 यह मेरी matrix के आगे 1,0,0,4 अब मैं आता हूँ मुझे ही दिखाना ना कि satisfy करेगा आप सारी values रखिए तो अब मैं आता हूँ from 1 a square minus 3a plus 2i2 अगर इसको satisfy इसका root होगा या 0 होगा इस characteristic polynomial का तो यह जो quantity निकालना हूँ यह 0 matrix आना चाहिए निकालके देखिए जरा तो a square की value आपने calculate किया रख दीजिए ठीक minus 3 matrix a a मेरी matrix क्या है अभी आपने यह लिखा था 1,0,0,2 और plus 2i2 i2 मतलब identity matrix second order की अब इसको जरा evaluate करिए यह 1,0,0,4 ठीक है यह आप plus करिए minus 3 को अंदर कर दीजिए तो minus 3,0,0, minus 6 प्लीज चेक करिए minus 3 से multiply किया plus यहाँ पर 2 से multiply करेंगे यह अब देखिए matrix addition है corresponding elements add होते हैं तो add करिए तो 1 यहाँ से minus 3 और यहाँ से plus 2 यहाँ पर आते है 0,plus 0,plus 0 यहाँ पर देखिए 0,plus यहाँ का 0 प्लस यहाँ का 0 अब जड़ा देखिए क्या आ रहा है यह minus 3 है 2 plus 1 3 तो 3 minus 3 0 यह तो 0 होई जाएगा यह भी 0 है यहाँ देखिए 4 plus 2 6 और minus 6 0 यहाँ गया 0 matrix तो हम यही मैं बोल रहा था कि characteristic polynomial निकाला मैंने ठीकिन उस polynomial में lambda को एस replace किया अब Kelly Hamilton theorem verified होगा कब Kelly Hamilton theorem बोलता क्या है कि इस characteristic polynomial का यह 0 होगा मतलब क्या हुआ कि characteristic polynomial में matrix को replace कर दिया तो 0 matrix आने चाहिए ठीक है मैंने replace किया यह आ जा A square अलग से calculate कर लिया सारी values उठाके यहाँ पे रखा और मैंने दिखाया कि 0 matrix आती है सो यहाँ से आप क्या लिखेंगे Kelly Hamilton theorem Kelly Hamilton theorem theorem is verified is verified तो यह देखिए अगर यह question दिया इतना 2 cross 2 तो यह short answer का होगा मतलब 3 marks maximum full marks में जाएगा तो यही पे matrix का order बढ़ा देगा 3 cross 3 दे रहेगा उससे जादा नहीं जाएगा 3 cross 3 में यह 3rd degree की polynomial होगी आपको a cube निकालना होगा ठीके पहले तो a square निकालेंगे फिर a cube और यहाँ पे जो आएगा उसमें रखेंगे अगेन वो 0 आएगा क्योंकि यह proved theorem है भाई तो Kelly Hamilton theorem आप इसका statement समझ में आ गया होगा और verify कैसे करते हैं तो verify एक जीत होनी चाहिए अगर मैं नहीं भी करता तो जीत होनी चाहिए थी कि अगर यह बोल ला इसका मतलब क्या है इसको जड़ा करते हैं करके देखते हैं समझा पाया तो एक important theorem का statement और verify मैंने इस वीडियो में किया हाँ इसका proof नहीं दिया proof आप अपने से कर लिजिएगा फिर भी अगर concept आपके पास पहुच पाया होगा वीडियो को जरूर like करिएगा friends के साथ share करिएगा चैनल पे नहीं होंगे जरूर subscribe करिएगा comment section में communicate जरूर करिए अगर agree करते हैं तो भी अगर कहीं से disagree करते हैं तो भी आप comment section में comment करें अब next और very very important topic diagonalizable matrices यही से तो भर-भर के question आता है exam, net और gate home exam में भी आपके आएगा ठीक है तो चलिए next video में तब तक अपना ख्याल रखें